हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Spot Light. नाजरीन, आज एक बहुत अहम आईनी बिल सेनेट ने पास करना था जो कौमी असम्बली में पहले से पास हो चुका था और अगर आज सेनेट से भी पास हो जाता तो आइंदा इलेक्शन के लिए हल्का बंदियां हाल ही में होने वाले मर्दमशुमारी के नताइज पर होती, लेकिन अब इस बिल को आइंदा पीर को पेश किया जाएगा। हल्का बंदियों के आईनी बिल 2017 को हुकूमत ने पेश किया था। पहले पार्लिमानी कमेटी और मुश्तरका मुफादात काउंसिल में शरीक तमाम बड़ी जमातें हल्का बंदियों के फॉर्मूले पर इत्तफाक कर चुकी थीं। पीपल्स पार्टी समेत सबकी रजामंदी के बाद ये बिल 16 नवंबर को कौमी असम्बली में मंजूर किया गया। जब सेनेट में पहुंचा तो कोरम ही पूरा नहीं था। याद रहे कि सेनेट में हुक्मरान जमात की जो सत्ताईस नशिस्तें जब हैं, जबकि पीपल्स पार्टी की 26 नशिस्तें हैं। ताहम इत्तेहादियों और आज़ाद उम्मीदवारों की जो शिरकत है उसे अपोजिशन का जो पलड़ा है वो भारी है। यानी इस बिल को कानूनी शक्ल दिलवाने की चाबी पीपल्स पार्टी के पास है। सरकार के लाख मनाने के बावजूद जमहूरियत का नारा लगाने वाली पीपल्स पार्टी रूठी हुई दिख रही है। इसका इजहार आज साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने भी किया, जब उन्होंने कल पीपल्स पार्टी के कौमी असम्बली में एक आमिर के लाए गए बिल की हमायत में वोट किया था।
तकलीफ होती है मुझे कि जब पीपल्स पार्टी जैसी आ, पार्टी जो है जिसने खुद स्ट्रगल की हो एक ज़माने में, वो इस तरह के काले कानून और वो इस तरह के डिक्टेटरों के कवानीन को उठ के सपोर्ट करे। हमारा जब से वो हुआ है मीसाक जमहूरियत, मैं आज तक उस पर कायम हूँ, हमारी पार्टी उस पर आज तक कायम है और कोई डिविएशन नहीं है। हमने कोई एनआरओ नहीं किया, कभी नहीं किया, किसी से नहीं किया और करेंगे भी नहीं इंशाअल्लाह।
जिसके लिए आप अभी स्ट्रगल कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि हक हुक्मरानी जो है उसको बहाल कर, उसके लिए आप आसिफ अली ज़रदारी साहब के साथ और दीगर जो सियासी क़यादत है उनके साथ साथ मिलाने के लिए तैयार?
बिल्कुल बिल्कुल, मुल्क के लिए कोई ज़ाती रंजिशों की बिना पे नहीं है, ज़ाती कोई ताल्लुक वास्तादारी की वजह से नहीं, मुल्क के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए और मुल्क में कानून और आइन की हुक्मरानी के लिए, डेमोक्रेसी के लिए, ये वोट की हुर्मत के लिए, वोट के तकद्दुस के लिए और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए मैं बिल्कुल तैयार हूँ विदाउट एनी प्री कंडीशंस।
ये नवाज शरीफ साहब थे और आज बात कर रहे थे। नाजरीन, इलेक्शन एक्ट 2017 अब एक कानून बन चुका है और जो अक्सरियत से पास हुआ वो भी अब Supreme Court में चैलेंज हो गया है। तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, शेख रशीद सब भी पिटिशनर हैं। बिल आखिर अगर हल्का बंदियों का आईनी बिल सेनेट से मंजूर नहीं होता तो वो सूबे जिनकी नशिस्तों में इजाफा होना था वो भी शायद अदालतों में इसको चैलेंज कर सकते हैं। इमरान खान पहले ही फाटा के खैबर पख्तूनख्वा से इंजमाम में ताखीर के मामले को अदालत ले जा चुके हैं, तो फिर पार्लियामान के सारे काम Supreme Court में चैलेंज हो गए। इस पर पंजाब के सूबाई वजीर कानून कुछ ये कहते हैं।
जमहूरियत मुखालफ और अवाम दुश्मन कुव्वतें जो हैं, अब ये जो है ये बिल्कुल वही हथकंडे जो सत्तर सालों में ये इस्तेमाल करते रहे हैं, ये वही इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये कभी किसी के पीछे छुपते हैं, कभी किसी के पीछे छुपते हैं, और सबसे ज़्यादा जो है जो है वो ये अदलिया के कंधे पे जो है वो अपना ये जो उसकी तकमील के लिए जो है वो अदलिया के कंधे को इस्तेमाल करना चाहते हैं। हमारी ये जमहूरियत और अवाम दोस्त कुव्वतें जो हैं, हमारी ये गुजारिश है Supreme Court ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब से, बल्कि उनके सामने दस बदस्ता ये गुजारिश है कि ये जो पिंडी का शैतान और ये जो जमहूरियत मुखालफ कुव्वतें हैं, आप इनको पहचानें। और ये जो एक सियासी लड़ाई है, ये उसको घसीट घसीट के जो है जो है वो Supreme Court में ला रहे हैं। ये इनकी बहुत ही नेगेटिव सोच है। ये Supreme Court को अवाम के सामने खड़ा करना चाहते हैं, ये अवाम को Supreme Court के मुखालिफ खड़ा करना चाहते हैं।
तो नाजरीन, ये राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि क्या आप Supreme Court को अवाम के सामने खड़ा करना चाहते हैं, तो जो सियासी मसाइल पार्लियामान में हल होने चाहिए थे, अगर इन पर आखिरी मोहर Supreme Court की लगनी है तो क्या अदालतों को वाकई सियासी रंग में नहीं रंगा जा रहा? और इसी पर बात करने के लिए जल्द हमें ज्वाइन करेंगी मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली तहमीना दौलताना साहिबा लाहौर से स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा इनके साथ मौजूद हैं, एम क्यू एम के सेनेटर मियाँ अतीक साहब और हमें इरफान कादिर साहब जो साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल हैं, कानूनदान हैं, वो भी जल्द फ़ोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले रुबीना साहिबा, ये जो डीलिमिटेशन का बिल है, हल्का बंदियों का बिल, ये पास हो जाता है, नेशनल असम्बली से पास होता है, आपकी पार्टी इसके लिए वोट करती है अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो सेनेट में आपकी अक्सरियत है, आपके इत्तेहादी हैं, आपका पलड़ा भारी है, वहाँ पे आप कोरम क्यों नहीं पूरा करना चाह रहे?
देखिए, पहली बात तो ये है कि बहुत सारे बिल्स जो हैं ये मुझे इंडोर्स करेंगे शेख साहब कि नेशनल असेंबली से जब पास होके आ जाते हैं तो उसकी नोक पलक संवारनी जो होती है, क्योंकि वहाँ एक ट्रेंड है कि बिल्स को पढ़ा नहीं जाता और चूँकि अपर हाउस में कानूनदान ज़्यादा हैं, इस तरह को समझने वाले, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को बैठ समझने वाले लोग ज़्यादा हैं, तो उसमें फिर हर को क्लॉज बाय क्लॉज उसको पढ़ के उसको अच्छी तरह से जांच पड़ताल करके।
आप डिलिमिटेशन की बिल की बात कर रही हैं?
मैं किसी भी बिल की बात कर रही हूँ, not particularly any bill.
क्योंकि ये तो कमेटी में गया और इसके ऊपर बहुत सीसीआई में गया, उसके बाद ये आया सेनेट के अंदर।
जी बिल्कुल गया, बिल्कुल गया। नहीं देखिए, उसका ये मतलब नहीं है कि अगर एक चीज़ आ गई है तो हमने बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर उसको जांचे पड़ताल, फिर अगर हमने सिर्फ उसके ऊपर स्टैम्प ही लगा के उसकी निकलनी है सेनेट की, तो मेरे ख्याल में लेजिस्लेशन जो भी हो, चाहे छोटी है या बड़ी है या आ, किसी भी शोबे से जो है उसका ताल्लुक है, उस पर प्रॉपर डिबेट होनी बहुत ज़रूरी है।
मगर मैं अगर समझने से कासिर नहीं हूँ तो पहले ये बिल जो था ये नेशनल असेंबली के अंदर आया, कमेटी के अंदर गया, उस पर बहस हुई, फिर नेशनल असेंबली ने पास किया, उससे पहले के पास होता तो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में गया और पीपल्स पार्टी के कहने पे गया, वहां पे आप लोगों की मुशावरत हुई, फिर पार्लियामेंट्री पार्टीज की मीटिंग हुई, उसके अंदर मुशावरत हुई, ये सब मुशावरत के बाद ये सेनेट के अंदर आता है, फिर से मुशावरत होती है जो स्पीकर साहब करते हैं, उसके बावजूद आप ये समझती हैं कि अब उसको फिर से देखने की ज़रूरत है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कोई आ, कोई इसमें मैं तो नहीं समझती कि इसमें कोई बुरे आ, आ, बात है कि जितनी चीज़ को अच्छी तरह से जांच पड़ताल करके उस पर बहस, सैर हासिल बहस करके बात की जाए। देखिए, ये एक अभी तो मुझे बातें मैं सुन रही थी मियाँ साहब की भी और राना सनाउल्लाह साहब की भी, तो बड़ी खुशी हो रही थी कि उनको एहसास हो गया कि जमहूरियत जो है वो बहुत ज़रूरी है, जमहूरियत जो है वो जो है मुल्क की बका के लिए बहुत ज़रूरी है, और पार्लिमान का वक़ार, पार्लिमान का वक़ार मुझे बता दें पिछले चार साल में कहाँ था?
इस पे हम आएंगे मगर बाद में, पहले डीलिमिटेशन की जो बिल है उस पे हम बात कर लें।
कहीं नहीं। तो मैं आप ये उसी के साथ लिंक्ड है ना मुनाज़े। अगर अगर आज अचानक आपको एक कल आपने अगर अटेंडेंस देखी हो जब वो मियाँ साहब के वो दो सौ तीन वाला जो हो रहा था तो फुल अटेंडेंस, जब पब्लिक और अपने डॉक्टर अजरा डॉक्टर अजरा की स्पीच नहीं, एम पॉइंट ये देखे ना, ये नथी इसलिए होगा कि ये कनेक्टेड है आपस में कि भाई आप अचानक जब आपकी पर्सनल इंटरेस्ट की लिटिगेशन होती है या पर्सनल सॉरी लिटिगेशन का लफ्ज़ मैंने यूज़ किया, आ, आ, वो कानून साजी होती है, तो उसके लिए तो आप you make sure कि आप बीमार लोगों को भी बाहर से बुलवा लें, लेकिन जहां पब्लिक इंटरेस्ट की बात।
जी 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 नहीं, इस पे हम आएंगे, ये अहम, चूंकि ये एक अहम पॉइंट है, मैं उसको उसके साथ नथी नहीं करना चाह रही, उस पर अलग बहस होनी चाहिए। मगर श्योर I like to, इस पे मैं आऊंगी रुबीना साहिबा, because this is an important topic. मियां अतीक साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, चूंकि आपने तो इस बिल के फेवर में वोट किया है, आपकी पार्टी ने भी।
देखिए, जहां तक ये बात है जी, वो अपना असेंबली के उसमें अभी तो अभी तो यहाँ अभी तो यहाँ बात हो रही है।
जी, नेशनल असेंबली में, नेशनल असेंबली में जी जी जी।
इसके लिए मैं वाज़ेह कर दूं, देखिए मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है सेनेटर साहिबा, लेकिन शायद अगर मैं इस बिल को देखूं तो ये तो टोटल ढाई लाइनों का बिल है। This is what all, और एक इसमें क्लॉज है जिसकी हम बात कर रहे हैं और अमेंडमेंट is very clear. इसमें मैं नहीं समझता अगर इसको कहा भी जाए कि कमेटी को भेजा जाए तो it's a matter of just few hours कि एनी वन can sit और उसके ऊपर अपने तौर पर लाया जा सकता है।
हम्म हम्म
But this is one thing, the matter is, जो सबसे जो सेंसिटिव बात है वो ये है कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है और जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दोनों हाउसेज में किसी हाउस में भी आए और क्योंकि उसको पास दोनों हाउसेज में से होना है, अगर वो definitely that's what it is.
हम्म और दो तिहाई अक्सरियत से होना है,
अब उसमें अगर वो किसी एक हाउस में भी पास नहीं होती तो फिर वो स्ट्रेट अवे अपने एग्जैक्टली वो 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 एक किस्म की खत्म हो गई।
सर्द खाने में चली जाती है, खत्म हो जाती है।
सो, बात यह है अब इसमें सबसे बड़ा मामला क्या है कि क्यों इसकी जरूरत है।
हम्म
अगर आज के सिनेरियो में देखा जाए और उस वक्त में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वाज़े अल्फाज में ये कह चुके हैं, सरदार साहब जो हैं वो ऑलरेडी लिख कर दे चुके हैं, तीन मरतबा उन्होंने रिमाइंडर भी भेजे हैं, चेयरमैन सेनेट के पास भी आया है और अपना
नहीं, वो हमें सब कुछ पता है, हमने कह दिया। क्यों नहीं हो रहा? आपकी अपनी क्या आप क्या समझते हैं? क्योंकि आप नहीं, आप मौजूद थे मगर कोरम किसने पूरा नहीं किया?
नहीं, हम तो मौजूद थे आज भी। अगर हाउस में अगले पहली बात पहली बात
मियाँ साहब ये बताए ना, कोरम पूरा किसने नहीं किया?
वो तो हाउस ने ले करना था ना, हाउस में ले किसने करना है? ये हुकूमती बिल है, हुकूमत ने ले करना है, इसको ले ही नहीं हुआ। एजेंडे पर तो जरूर है, एजेंडे पर तो फ्राइडे से लेके अभी भी आया।
तो फिर होमवर्क बाकी है ना, जो उनके पास नंबर नहीं है।
अब होमवर्क में तो बड़ा वाज़े की बात है कि अगर जैसे आपने फरमाया जब ये सीसीआई में तेरह नवंबर को चला गया, सोलह नवंबर को नेशनल असेंबली से क्लियर होके आ गया, अब यह डिपेंड करता है कि क्या उन्हीं पैरामीटर्स के ऊपर आगे लेकर चलना है।
जी तहमीना साहिबा,
आज हमारे एक मोहतरम सेनेटर साहब ने वहां पर हाफिज हमदुल्ला ने उठकर बाआवाज़ बुलंद ये कहा कि इसके पीछे जरूर कोई ना कोई कहानी है, ये गठजोड़ जो है ना ये लग रहा है कि किसी वजह से इसको डिले किया जा रहा है। और इस पर मुझे एग्जैक्टली इसी बिल के लिए उन्होंने चेयरमैन सेनेट से ये कहा कि मुझे बोलने की इजाजत दी जाए, लेकिन चेयरमैन सेनेट साहब ने अपने तौर पर वाकई में उस वक्त में कोई और इशू चल रहा था, हमारा दूसरा एजेंडा आइटम चल रहा था, इसलिए उन्होंने कहा कि आप बाद में इस पर बात कर लीजिएगा।
डीलिमिटेशन की बिल को,
और इसी चीज पर आज अपने रिमार्क्स भी चेयरमैन सेनेट ने दिए हैं, जो कि जो हमारे अपना लीडर ऑफ the house भी और लीडर ऑफ the opposition भी, दोनों को उन्होंने वाज़े अल्फाज में एक सिनेरियो दिखाया है कि it is better हम इसको हाउस में अगर कर लें अप्रूव तो बेहतर रहेगा, अदरवाइज ये फिर वही तराजू वाली जगह पे चला जाएगा।
अच्छा।
अब उसमें पलड़ा किस तरफ को जाता है और तराजू किसके हाथ में होता है, ये हम सब पार्लियामेंटेरियंस को सोचना चाहिए।
ये बात सही है।
This is the only time.
Tehmina साहिबा ये कह रहे हैं कि पार्लियामेंट को और पार्लियामेंटेरियंस को सोचना पड़ेगा, अगर ये डीलिमिटेशन बिल रिजेक्ट हो जाता है सेनेट से तो ये मर जाता है, मौत हो जाती है इस बिल की।
मगर अगर छोटे सूबे जिनको ज़्यादा सीटें मिलनी थी वो फिर Supreme Court में जाके चैलेंज कर देते हैं तो बहरान पैदा हो जाएगा। ऑलरेडी नौ पिटिशनें जो हैं उन्होंने इलेक्शन एक्ट 2017 को भी चैलेंज कर दिया, तो क्या वो माहौल बन पाएगा जिसके तहत इलेक्शंस होंगे? तहमीना साहिबा,
आप किससे बात कर रहे हैं?
आपसे आपसे तहमीना साहिबा आपसे बात कर रही हूँ
अच्छा अच्छा अच्छा, I am so sorry, I didn't get it.
ji. Right
<clears throat> Could you please repeat your question?
जी तहमीना साहिबा, हम इलेक्शन बिल की बात कर रहे हैं और डीलिमिटेशन की बिल जो आज सेनेट के अंदर प्रेजेंट हुआ है उसकी हम बात कर रहे हैं। खदशा ये है कि अगर सेनेट इसको रिजेक्ट कर देती है तो फिर ये Supreme Court में चला जाएगा, मामला चैलेंज हो जाएगा, चूंकि छोटे सूबों को सीटें ज़्यादा मिलनी थी। तो सवाल ये है कि अगर वो भी चैलेंज हो जाता है, इलेक्शन एक्ट ऑलरेडी चैलेंज हो गया है, तो माहौल बन पाएगा इलेक्शन के लिए?
जी जी नहीं बनना चाहिए, हमने तो पास कर दिया है from the National Assembly, it it has
hmm
complete तो नहीं होगा ना मामला,
been passed from there.
जी
और uh, मेरा ख्याल है सेनेट में भी, because we do not want to delay the elections, मेरा ख्याल है कोई भी नहीं हम में से चाहता कि इलेक्शंस डिले हो
ले ही नहीं किया,
हम्म
और वक्त पे हो। और uh, uh, मेरा ख्याल है सारी पार्टीज को मिलके इसको पास करना चाहिए from the from the the Senate, और इसको पास करके and again there is lot of homework जो अभी तक होना है और इसकी
अपडेट नहीं हुआ, कर क्यों नहीं रहे? चार सिटिंग हो गई।
नहीं, आप आप जब कह रही हैं कि कता कलामी माफ के लॉट ऑफ होमवर्क जो होना है, इस वक्त मियाँ अतीक साहब भी बैठे हुए, वो भी सेनेट में थे, वो पेश ही नहीं हुआ, वो बिल पेश ही नहीं हुआ जिसके ऊपर वोटिंग हो सके।
डिले नहीं होनी चाहिए। हाँ जी,
क्या वजह है? आपके नंबर्स नहीं है, आपकी पीपल्स पार्टी के साथ अंडरस्टैंडिंग जो है वो बिल्ड नहीं हुई, वजह क्या है इसकी? इस बिल के ऊपर इतनी डिले क्यों हो रही है?
नहीं जी, नेशनल असेंबली में तो आ गया है और हमने पास भी कर दिया है।
नहीं नहीं, हम सेनेट की बात कर रहे हैं जी, हम सेनेट की बात कर रहे हैं
मैं जी आपसे एग्री करती हूँ, मुझे आ, आ, मैं प्लीज़ फॉरगिव मी, मगर मैं सेनेट का आज का मैं नहीं कह सकती कि मुझे I am updated about it, मगर अगर मुझे पता होता है इस बारे में तो मैं ज़रूर अपने आप को अपडेट कर लेती।
जी।
हो जाता है कि कभी नंबर्स की या अंडरस्टैंडिंग की कमी हुई होगी, मगर एक बात फॉर श्योर है कि पीपल्स पार्टी और I think ANP everybody, और मेरा ख्याल है ये तो ऐसा बिल है जिसमें पीटीआई भी पीछे नहीं हटेगी, क्योंकि ये सब पार्टीज ने इन the national assembly सब ने मिल के पास किया, एमक्यूएम भी साथ थी।
हकीकत में सेनेट में ऐसा नहीं है।
जी आप मियाँ साहब आप कुछ कहना
नहीं, बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं जी तहमीना साहिबा कि बिल्कुल नेशनल असेंबली में तो ऐसा ही था, लेकिन जो सेनेट में देखा जा रहा है, स्पेशल सेशन बुलाया गया फ्राइडे लास्ट वीक, कुछ नहीं हुआ, हालांकि ये ले होना था, एजेंडा आइटम था, मंडे को दोबारा ये एक्सपेक्ट किया गया कि ये ले होगा और इस पर वोटिंग होगी।
दो दफा इसको किया गया जी,
आज तीसरी दिन दफा था, आज तीसरी दफा था, ठीक है, और अभी भी इसको दोबारा फ्राइडे पे लेकर जाया जा रहा है और उसके बाद नेक्स्ट मंडे को यह कहा जा रहा है। लेकिन मैं ये समझ रहा हूं इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त में पीपल्स पार्टी अच्छे तरीके से इसको कैश कराना चाहती है, because अगर पीपल्स पार्टी साथ आएगी तो ही ये अमेंडमेंट हो सकेगी, वरना नहीं हो सकेगी। One thing is clear. And एंड सेकेंडली जो उससे ओवर एंड अबव बात है कि इस वक्त हुकूमत इस तरह से क्रंच में है, ऑलरेडी ओवरऑल बड़े मसाइल हैं, चाहे वो इस्लामाबाद की हो बात धरने वाली या उसके अलावा जो फाइनेंशियल क्रंच है वो भी सामने है, तो हुकूमत ऑलरेडी बहुत ज्यादा मसाइल में है।
ये बात क्लियर है बिल्कुल।
इस वक्त में People's Party is playing in a very very अच्छे उसमें अंदाज में, जो कि एक हक है।
अच्छा, जब आप कहते हैं कि कैश कराना चाहती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बहुत से लोग आज जो प्रेस गैलरी में थे वो वो भी वो भी यही बात कर रहे हैं कि जी आप कैश कराना चाहते हैं क्योंकि आपकी इस वाहिद पार्टी है जिसको सीट्स जो है उनकी तब्दीली नहीं होती सिंध की, वही रहती है, हल्का बंदियां अगर हो जाती हैं।
नहीं, आज तो ओपन कहा गया सेनेट में 26।
तो क्या वाकई में जोड़ तोड़ की सियासत होगी एक हफ्ते में, फिर ये बिल पेश होगा और इवेंचुअली आप इसको सपोर्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे?
देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी भी ये वाली सियासत नहीं की है कि वो सिचुएशंस को कैश करे। आ, हमने हमेशा जो है जो वक्त की ज़रूरत थी, जो मुल्क के लिए अच्छा है, वही सोच के हमेशा इकदाम। हमारी हिस्ट्री में कभी नहीं है कि हमने शेख साहब बड़ा बता रहे थे कि एक्सपर्टीज़ शायद इन लोगों की ज़्यादा हो, लेकिन कम अज़ कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जहाँ तक मैं मेरी नॉलेज है, जहाँ तक मैं अपनी पार्टी की समझती हूँ, तो ऐसी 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 हमने कभी भी नहीं, कौम बिल्कुल समझ
नहीं, ये सिर्फ आपके कहने की बात नहीं है जी, या मेरे कहने की बात नहीं है, ये हकायक है, कौम समझ रही है, वहां जो लोग हैं वो
देखिए ना,
रही होगी, कौम बिल्कुल सम, लेकिन मेरे नॉलेज में मेरे मेरे देखिए, आखिर Pakistan Peoples Party के साथ किस बात पे बार्गेनिंग करेंगे ना?
सब समझ रहे हैं। मेरी एक्सपर्टीज जो है वो भी बात है, आपका नॉलेज ना हो अलहदा चीज है, otherwise there is no other way chance at all
मैं तो सबसे बड़ी बात है कि नहीं, किस वोट देने की, वोट तो अगर हमने देना होगा, हमने
जी वोट देने के लिए।
नहीं, चूंकि नवाज शरीफ साहब ने आज कहा है कि मैं चाहता हूं कि जरदारी साहब से बात हो ताकि मुल्क की बेहतरी
कभी देखिए
यस it is,
हो,
देखिए ज़रूर,
और वो नहीं कही है, पहले भी
तो वो
देखिए
उन्होंने बहुत मरतबा कोशिश
वो खुर्शीद शाह साहब
हम
की नवाज शरीफ साहब ने।
ने कहा कि मैं मैसेज पहुंचा दूंगा, उससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता।
देखिए देखिए बातचीत ज़रूर होनी चाहिए।
आप समझती होनी चाहिए,
सियासत सियासत की आ, का हुस्न ही ये है कि सियासत में आप दरवाज़े बंद नहीं करते, दरवाज़े आपके खुले रहते हैं, आप बातचीत ज़रूर करते हैं, तो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उसको इस तरह से इंटरप्रेट किया जाए कि हम शायद कोई दबाव डाल के या कोई ऐसी बात करके ऐसी बातचीत।
बातचीत होनी चाहिए, ये आप समझती हैं कि पार्टी समझती है?
देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा बातचीत पे यकीन रखती है, हमेशा बातचीत हमने की है।
पार्ट तो हो रही है इस वक्त आपकी बैक चैनल बातचीत के?
नहीं, इस वक्त तो मेरी नॉलेज में नहीं है, लेकिन मैं ये एक आपको तरीक़ेकार बता रही हूँ कि होनी चाहिए। It is a good thing कि आपकी बातचीत ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान का मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो जिस स्टेट में हम हैं, जिस जिस कंडीशन से हम इस वक्त गुजर रहे हैं, उसका बेसिक मसला यही है कि Nawaz League does not believe in consultations.
हम्म
Time consultations
ठीक है,
नहीं, don't say that ji, don't say that.
का जब होता है, नहीं देखिए देखिए मुझे बात कंप्लीट कर लेने दे, मुझे बात कंप्लीट कर लेने दे, फिर आप ज़रूर कहिएगा, मैं आपको बहुत एहतराम करती हूँ।
अगर हम कंसल्टेशन में बिलीव नहीं करते, आप जरूर करें, बट कंसल्टेशन में हम बिलीव करते हैं, इसलिए
लेकिन देखें पिछले चार साल में आप देखें, देख चार साल में आप देखें कि जितने फैसले हुए हैं हुकूमत के वो सब पार्लियामान से बाहर थे। पार्लियामान की तो कभी इज्जत, तौकीर, उसका उसको जो जो लीवरेज होती है इन्होंने तो कभी इस्तेमाल की ही नहीं है।
नहीं देखिए मुझे इधर एक छोटा सा वक्फा लेना है, मगर वक्फे के बाद चूंकि चूंकि तहमीना तहमीना दुल्ताना साहिबा उधर ही थी जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर दस्तखत हुए थे और बात हुई थी हम आहंगी और रिकन्सिलिएशन की पॉलिटिक्स की बात हुई थी, तो इनसे हम पूछेंगे कि अगर यहाँ पे रिकन्सिलिएशन ना हो पाई सियासी जमातों के अंदर तो क्या सारे मामला मामलात जो हैं वो कोर्ट ही हल करेगी, और अगर कोर्ट हल करेगी तो ये क्या प्रेसिडेंट होगा मुल्क के लिए?
लेकिन पार्लियामेंट को कमजोर करने में इनका सबसे बड़ा हाथ है।
इस पे हम बात करेंगे वक्फे के बाद। Welcome back नाजरीन। तहमीना दुल्ताना साहिबा, जब आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन की थी तो आपने हम आहंगी की बात की थी, मगर आज जब आप लोग कॉन्स्टिट्यूशन को दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं और सारी चीज़ें आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में मेंशन की थी वो आप कर ना सके, अब करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मियाँ साहब जो इतने सख्त बयानात दे रहे हैं पा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़, आपको लगता है कि वो माहौल पैदा हो जाएगा जिसके तहत आप इनके साथ कोई रिकन्सिलिएशन या किसी अंडरस्टैंडिंग पे आ जाएंगे?
देखिए ये पीपल्स पार्टी या किसी के पॉलिटिकल रैलीज में बहुत कुछ बंदा कहता है, बट that doesn't mean कि when you are sitting on the table वही गुफ्तगू चलती रहती है। The beauty of politics is that you might say whatever uh, uh, in your speeches, but when you sit on the table and have a dialogue, your, your attitudes changes.
मगर let me let me ask you in another way.
And it should change. मगर एक बात मैं कहना चाहती हूँ, मैं मनीजा एक minute.
Ji Ji
You see, the important thing for all of us is, at this moment, it's very critical that democratic institutions should remain. Assemblies and the senates should remain. We all make mistakes. ये नहीं है कि हम गलतियां नहीं करते, सब करते और गलतियां करते जाएंगे और गलतियों से ही सीखेंगे। Sometime good democratic government, sometime not so good. मगर मगर जो interferences of hands in glove आती है ना, वो इंटरफेरेंसेस हमें रोकनी है।
मगर वो इंटरफेरेंस आप कहाँ देख रहे हैं?
अगर आपका ख्याल है कोई बात नहीं, पीएमएल
वो हैंड इन ग्लव है, वो हैंड कहाँ है?
आप हैंड इन ग्लव आप मियाँ साहब का हटाना ही देख लें।
हम्म, अच्छा।
आपको नजर नहीं आता?
नहीं, मगर
आपका ख्याल है कि ये ये जो कुछ हो रहा है, मियाँ साहब को हटा दिया गया, ये कोई मजाक है? It's not a joke.
मग, मगर तहमीना साहिबा, अगर ये मामला पार्लियामेंट में नहीं हल होंगे तो जाहिर है कोर्ट्स में चैलेंज हो जाएंगे ना।
On what? पुराने केस नहीं नहीं नहीं
तो आप लोग आप
और वो भी आईनी है,
नहीं नहीं
लोगों की जो एक वो भी
वो भी आईनी तरीका है। That is also, yes, that is the second step.
ji बात नहीं नहीं, hold on, hold on.
We all should realize this thing कि हर काम को अपने टाइम पर करना है।
If I been, I have been listening, I have been listening to everybody.
ji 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 ji
Now I think when I am speaking, people should keep quiet. The important thing is कि अगर हम
जी जी आप अपनी बात करें। जी
तो you should conclude ना, ताकि पीपल should also talk.
इस किस्म की हरकतें करेंगे,
आप कंक्लूड
अच्छा, अच्छा उनको बात
ओहो होल्ड ऑन,
कर,
करने देना, फिर मैं आपकी जानिब आती हूँ।
अच्छा, the important thing is, the important thing is that we all need to sit together and talk, have a dialogue.
आप कंक्लूड कर लीजिए।
Uh, we politicians should have a dialogue. बात सुने, लड़ाई हो, फिर कोई इनविजिबल हैंड्स आए, उसके बाद भी तो डायलॉग करना पड़ता है ना। थोड़ी देर वो रहते हैं, फिर उनसे चीजें संभाली नहीं जाती, फिर वो कहते हैं जमहूरियत आए, फिर वो जमहूरियत को लेके आते हैं। मगर बेहतर नहीं है कि पहले ही हम बैठ के आपस में बात करें? अगर हम आपस में बैठ के बात करेंगे तो हम जमहूरियत रख सकते हैं, मगर अगर हम आपस में बैठ के बात नहीं करेंगे तो फिर we all are part of those people जो जमहूरियत को खुदा हाफिज कहते हैं। और इस वक्त हम लोग हम लोग विक्टिम्स हैं, ऑल ऑफ अस। हमें जिस तरह जो कुछ किया जा रहा है वो मैं कहती हूँ, आप वन ऑफ द मोस्ट मेरा मतलब आसान चीज किसी के ऊपर डालना है ना, you are corrupt, you are corrupt. ये करप्ट तो ऐसा लफ्ज है और दो मिनट में दस हजार फाइलें निकाल दो, क्योंकि जी आप उनके साथ खड़े हैं, यू आर करप्ट. ये करप्शन की बातें तो पहले भी सुनी है, जेलें पहले भी काटी हैं, लाठियां पहले भी खाई हैं, अब भी खाने को तैयार है, कोई बात नहीं, जेलें भी, जेलों के अंदर जाने के लिए भी तैयार है, जमहूरियत के लिए, for the sake of democracy.
नहीं मगर
और हम आखिरी मिनट तक जाएंगे, because for us this country comes first, Pakistan comes first.
मगर कता कलामी माफ तहमीना साहिबा, इधर रुबीना साहिबा मैं आपकी जानिब आऊंगी।
और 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 और
जी मैं मैं रुबीना साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं, शायद शायद ये मौका ही नहीं मिलता, शायद वो मौका ही ना मिलता अगर पहले कुछ चीजें हो जाती, मगर अब मामला बहुत खराब हो गए हैं, अगर कोर्ट्स में चले गए।
और एक और बात भी है, ओके, वो छोड़े, मौका ना मिले, मगर हम लोगों को ये मौका पकड़ना है,
देखिए
ना तो वो या ए आर डीज बाद में बनाते फिरेंगे हम।
जी।
देखिए ये एक सियासी कारकुन है मैं दिल से इनकी इज़्ज़त करती हूँ, लेकिन बात यह है कि जमहूरियत किस चीज़ का नाम है?
हम सब करते हम्म।
जमहूरियत डेमोक्रेसी का भी नाम है और जमहूरियत जमहूरी रवैयों का भी नाम है। अगर आपके रवैये जमहूरी ना हो और आप एक डिक्टेटर और उसकी तरह हुकूमत करें, आप किसी को खातर में ना लाएं, 2014 की तरफ चले जाते हैं। 2014 का जब धरना होता है तो इस उस वक्त भी इनकी हालत जो थी वो देखने वाली थी, बहुत बुरी हालत में थे, लेकिन सब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाकी सियासी जमातें जो जमहूरी सोच रखती हैं वो उनके साथ खड़ी हुई, इनको हौसला दिया और वो इनको समझाया कि भाई आपकी जो ताकत का सरचश्मा है, जो जहाँ से आप स्ट्रेंथ लेता है प्राइम मिनिस्टर, वो उसका ऐवान है। उस ऐवान की इज्जत करना सीखें, उस ऐवान को कंसल्ट करना सीखें, वहाँ बैठना सीखें। लेकिन वो देखिए मुश्किल वक्त खत्म हुआ।
मगर मगर रुबीना साहिबा, अगर ये इलेक्शंस नहीं होते Supreme आ, आप एक खदशा जो है जाहिर कर रहे थे ब्रेक के दौरान, जरा वो बताएं ताकि लोगों को समझ में भी आए जी कि खदशा क्या है अगर सारे
देखिए
देखिए जी, पहली बात तो ये हम बिल्कुल जमहूरी रवैयों के साथ चलना चाहिए और जमहूरियत को साथ लेकर चलना चाहिए।
मामला के उसमें चले जाए।
We the parliamentarians, we are responsible for it, first of all the thing is. But क्या हम इस बात को भूल सकते हैं, अभी जैसे ये कहा गया कि जी ये आ, कोई इंडिविजुअल कौन से हैंड, इनविजिबल हैंड्स की बात की तहमीना साहबा ने, उसमें इनविजिबल हैंड्स को बुलाकर लाता कौन है? ये हमारे ही लोग हैं जो जाते हैं और जाकर उनके दरवाजे खटखटाते हैं और कहते हैं आ जाएं जनाब, वो भी अंदर से ही पार्लियामेंट के होते हैं।
नहीं, ये बात बाद में करें, मुझे ये मुझे ये बताएं, चूंकि आप कानून को भी नहीं नहीं आप कानून को भी समझते हैं सर, मुझे ये बताइए कि अगर इलेक्शन एक्ट 2017 चैलेंज हो जाता है,
सबसे बड़ी मुझे सबसे बड़ी बात यह, हम आज अलेवेंथ आवर पे बल्कि पौने बारह बजे जो है ना हम ये काम करना चाह रहे हैं क्या हो जाए। अगर हमने इसको टाइमली किया होता, एक सौ उनतीस मीटिंग्स हुई, शुरू में तो पीटीआई भी इन चीजों के लिए नहीं वहां बैठी। अगर ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स बिल जो है, जो हमने अब तीन से चार तमाम कानूनों कानून को मिलाकर एक बेहतर कानून बनाने की बात हो रही थी, क्यों उसको टाइम पर नहीं किया? I personally feel कि अगर मैं रिस्पॉन्सिबल हूं, मुझे अपने रिस्पॉन्सिबल, ये नेशनल असेंबली सबसे पहले, ये नेशनल असेंबली ने करना था।
कौन रिस्पॉन्सिबल है?
वहां पर एक सौ उनतीस इन्होंने मीटिंग्स की, चार साल से ज्यादा इन्होंने टाइम लगाया वहां पर, उसके बाद ये सेनेट में आया, सेनेट में आने के बाद बिल बना, और उसके बाद दूसरी चीज और, ये तो हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं जो वहां चला गया। अब आ जाते हैं हल्का बंदियों के लिए। हल्का बंदियों के लिए क्या हुकूमत किस इंतजार में थी? पिछले दस साल से सेंसस नहीं हुआ। अगर सेंसस टाइम पर होता तो हल्का बंदियां हो चुकी होती अभी तक। अब यह कानून क्यों आ रहा है? यह कानून इसलिए लाया जा रहा है, यह वन टाइम अमेंडमेंट की जा रही है कि हम पुराने सेंसस के साथ आगे बढ़ सकें, आगे चल सकें। अभी भी मैं नहीं समझ पा रहा, मैं I have discussed this thing, this is provisional.
नहीं, provisional results के ऊपर है वो, provisional Results. Rubina साहिबा, मैं आपकी आप, आपकी जानिब आऊंगी, आपसे एक सवाल करूंगी, फिर तहमीना साहिबा भी हैं।
देखिए, अगर ये बिल पास नहीं होता, सर्द खाने में चला जाता है, लेट सपोज इलेक्शन एक्ट भी जो अब पिटिशनर्स चले गए हैं Supreme Court में, वो भी चैलेंज हो जाता है, तो आपको लगता है, चूंकि आप लोग कहते रहते हैं बर वक्त इलेक्शन होना चाहिए, आपको लगता है कि इलेक्शन वक्त पे हो जाएगा या कि Supreme Court कहेगा कि माहौल ऐसा है ही नहीं कि इलेक्शन हो सके, फिर आप क्या करेंगे सारे सियासतदान?
देखिए, पहली तो बात ये है ना कि हम तो यही बात बार बार समझा के थक गए थे। जब ये पनामा वाला केस आया, पनामा वाला केस आया तो हमने एक लॉ तैयार किया, अगर आपको याद हो, इसी के लिए, इसके लिए ख़ास स्पेसिफिक लॉ था फोर फोर ये इसकी जो तहकीक के लिए सारा कुछ।
हम्म।
लेकिन अगर उस वक्त हुकूमत हमारे साथ एग्री कर जाती और उस पर बैठ जाती और उस बिल को वो पास हो जाता तो ये नहीं, देखिए ना, अब ये तो आप कह नहीं सकते कि जो गलतियां आप कर रहे थे वो तो माजी में थी, वो सब माजी में था, तो ये माजी जो होती है उसका खमियाजा फिर आगे ही जाके
चलिए वो तो अब माजी हो गया ना। जी,
यहां तक पहुंचे,
आगे क्या सिर्फ वो भुगतेंगे या आप भी भुगतेंगे
भुगतना पड़ता है ना। देखिए देखिए
सब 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 भुगतेंगे।
या ये भी भुगतेंगे, ये मसला है ना।
देखिए वो, लेकिन मैं आपको ये कह रही हूँ कि इस मंजिल तक आप आप लेकर आए हैं, अब आप
जी
तो
समझते हैं कि ओवरनाइट जो है ना सब कुछ ठीक हो जाएगा। चार पाँच साल में जो आपने किया है उसमें आपने वो कंसल्टेशंस नहीं की, आपने बिल्कुल एक हाई हॉर्स पे आप बैठे हुए थे, आप किससे बात करने के लिए तैयार नहीं थे, आपके वुज़रा जो थे वो हर वक्त हितक आमेज़ रवैये थे उनके लोगों के साथ, तज़हीक करते थे वो लोगों की। तो अब आप समझते हैं कि आप बस मुस्कुराए नहीं तो सब आपके साथ आके बैठ नहीं गए। तो ये है कि इसके लिए अभी आपको कोशिश करें, बिठाएं लोगों को, उनके साथ बैठें, कोई रास्ता निकालें, हो सकता है एवरीथिंग is possible. लेकिन ये है कि उसके लिए मैं आपको फिर ये कहूँगी कि रवैयों का भी जमहूरी होना बहुत ज़रूरी है।
ठीक,
ये सिचुएशन बनी हुई है,
ये नहीं कि आप कह कुछ और रहे हो, आप कह कुछ और रहे हो और सोच कुछ और रहे हो, तो फिर ये मुमकिन।
ये नहीं हुई है। ये जो अल्फाज बोले हैं ना, बिल्कुल यही अक्कासी हो
जी
हाँ जी,
रही है इस वक्त में। These are the heart feelings People's Party की, जो हम कह रहे हैं कि आज वो ये बता रहा चाह रहे हैं, हर कोई हर कोई जो है
I think मेरा नाम लिया गया है।
जी,
पीपल्स पार्टी का वो बैठकर इसी फीलिंग्स के साथ चल रहा है कि जनाब पहले कितने सो, साढ़े घर पहले क्यों नहीं आए, पहले क्यों नहीं सानू मनाया। अब बात यह है, जिस तरह आज चेयरमैन सेनेट ने गुजारिश की, हम सब भी गुजारिश कर रहे हैं कि
मगर सुसाइड तो कमिट नहीं ना करनी पहले कितने हो के पीछे।
I think
खुदारा मिल बैठ के इसको कर ले।
अच्छा अतीक साहब एक सेकेंड, तहमीना साहिबा आप एक बहुत पुरानी सियासी कारकुन हैं, सियासतदान हैं, बहुत पुरानी, आप मामलात को कहाँ जाते हुए देख रही हैं? लबैक पाकिस्तान इधर फैज़ाबाद में आके बैठ गए हैं, सत्रह दिन हो गए हैं उनको बैठे हुए, हुकूमत जो है उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले रही, सारा जो इल्ज़ाम है हुकूमत के ऊपर आ रहा है, हालांकि सारी पार्टीज उस कमेटी के अंदर थी। दूसरी तरफ से हर चीज़ चैलेंज हो रही है कोर्ट में, आपको लगता है कि माहौल बन रहा है इलेक्शन का?
नहीं, अफसोस से मुझे एक चीज कहनी पड़ती है कि जिन लोगों को लब्बैक पाकिस्तान, जिन जो लोग बैठे हैं वहां पर, वो हमने नहीं बिठाया, जिन्होंने बिठाया है वही उनको उठाएंगे, हमने नहीं बिठाया उनको, जिन्होंने बिठाया है वही उनको उठाएंगे।
किन्होंने बिठाया है? आपका इशारा किस तरफ है?
आप इनविजिबल हैंड्स का सोचें और याद रखें कि हम लोग इकट्ठे रहेंगे तो they will have no there will be no problems.
हम्म। उठाएं।
मगर अगर हम लोग ये कहेंगे आपने पहले क्यों नहीं किया, आपने बाद में क्यों नहीं किया, तो फिर सारे ही हाथ मलते रहेंगे बाद में।
मगर उनका क्या फायदा होगा जी इनको बिठा के लबैक पाकिस्तान वालों को फैजाबाद में?
और मैं अपनी बहन रुबीना का पॉजिटिव एटीट्यूड को मैं अप, अप,
हाँ हाँ,
जी क्या कह रही?
इनविजिबल हैंड्स को क्या फायदा होगा लबैक पाकिस्तान को फैजाबाद में बिठा के?
वो रिपोर्ट पब्लिश कर दें ना,
मैंने कहा जिन्होंने बिठाया है वही उठाएंगे, वही उठाएंगे,
तो फिर
वो सिंपली रिपोर्ट मांग रहे हैं, रिपोर्ट पब्लिश कर दें,
क्योंकि कई लोग बिठाने वाले हैं।
नहीं, मगर खुर्शीद शाह साहब तो कह रहे हैं कि फौज को तलब करें, वो उठाएंगे।
अच्छा, और और दूसरी बात ये, देखिए बात सुने, वो जिन्होंने बिठाया है वही उनको उठाएंगे।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात यह है कि रुबीना बीबी ने बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड लिया है और मेरे भाई ने भी पॉजिटिव एटीट्यूड लिया है। जब पॉजिटिव एटीट्यूड हो तो ऑलवेज किसी ना किसी चीज का हल निकलता है। हल निकालें, ये पाकिस्तान हमारा है, इसके अंदर तरक्की करेंगे तो ये मुल्क हमारा तरक्की याफ्ता होगा।
मगर तहमीना साहिबा, लोग कहेंगे तो हल तो गवर्नमेंट ने निकालना है, क्योंकि आप आप हुक्मरान जमात है, आपके पास तादाद ज्यादा है।
अगर हम लोगों ने एक दूसरे हल नहीं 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 नहीं, वो लब्बैक पाकिस्तान का हल मैंने जिस तरह कहा है, जिन्होंने बिठाया वही उठाएंगे। दूसरी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन का हम बैठ के हल निकालें, मिल के हर काम करें। You will see us very positive in everything. हम लोग नेगेटिव लोग नहीं हैं, हम मिल बैठ के, जिन्होंने इतना बड़ा धचका, ये हमारे लिए छोटा धचका नहीं है, हमारे लिए मियां नवाज शरीफ का आ, को जिस तरह इन्होंने हटा के जो भी ये सारी इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की है, मियां नवाज शरीफ के खिलाफ नहीं की,
वहां ले जाते हैं।
जी
पीएमएलएन के खिलाफ नहीं की, ये साजिश हुई है पाकिस्तान के खिलाफ, and it's also an international साजिश।
नहीं, मगर आप लोग कहते तो है
और ये वक्त
अभी तो धरने की
इंटरनेशनल
बताएगा कि what I am
बात हो रही है,
साजिश, मगर नाम नहीं किसी का लेते।
saying is correct.
अभी तो लब्बैक की बात हो रही है।
That's the problem, ट्रांसपेरेंसी नहीं है।
बाबा नाम लेने की बात सुने, नाम मुनीजा आपको भी पता है मैं क्या कह रही हूँ, मुझे भी पता है मैं क्या कह रही हूँ, उनको भी पता है जो बैठे हैं मैं क्या कह रही हूँ।
चलो ये लास्ट
हम्म,
नहीं, लेकिन एक
You don't have to name
अच्छा,
डिमांड तो उनकी पूरी कर
anybody.
एक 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 सेकेंड अतीक साहब, एक रुबीना साहिबा, मंडे को जब ये फिर से आएगा बिल तो क्या
दें, रिपोर्ट दे देना। जो रिपोर्ट राजा जफरुल हक साहब ने बनाई है वो रिपोर्ट दे दें।
मैं मैं राजा साहब से बात करूंगी कि आप लोग कहने रिपोर्ट दे दें।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
किससे बात करेंगे जी?
राजा जफरुल हक साहब से, राजा जफरुल हक साहब से
वो तो खुद कह रहे हैं, वो तो इस बात में खुद कह रहे हैं और इसी बात पे तो वो नाराज हैं।
नहीं, मगर इसमें ये
वो जो
देखिए
बताइए कि इसके अंदर सारी जो पार्टीज थी वो इकट्ठी हुई थी, सारी पार्टीज ने उसके ऊपर दस्तखत किए थे, तो फिर एक बेचारे जाहिद हामिद के ऊपर ही क्यों तलवार लटक रही है?
प्रोसेस का हिस्सा नहीं बन रहे। That is
देखिए मैं तो पहली बात ये है कि अगर अगर बिल्कुल देखिए इस तरह के रवैये जो हैं,
You see the thing is कि जाहिद हामिद की कितनी गलती है ये तो देखें, अगर वो बेचारा कसूरवार ही नहीं तो उस पर क्यों कसूर डाल रहे हैं?
देखिए हमें हमारी मेरी जान, मेरी औलाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आन
जी जी
बेशक जी, बेशक, आमीन,
पे कुर्बान है।
सबकी।
लेकिन बात यह है कि बिल्कुल
हाँ बिल्कुल, हमारी भी यही हाल है,
जी
बिल्कुल मैं
हम सब मुसलमान हैं और
जी
बिल्कुल हम सब मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
हमारा हमारे सबके आखिरी रसूल जो से हैं वो रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि
बेशक, सल्लल्लाहु अलैहि
जी
वसल्लम है।
वसल्लम।
उसके बाद हमारे लिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये सब सब।